Hello everyone, class four subject EVS, topic a busy month, chapter number eight. Students, कल हमने ये चैप्टर जो बिजी मंथ है, कल हमने इसका पहला पार्ट पढ़ा था, आज हम इसका नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे। तो पहले पार्ट में हमने देखा था कि डिफरेंट जो बर्ड्स हैं वो आ, क्या कर रहे हैं, पेयर्स में मिल के अपने नेस्ट बना रहे हैं। और जो पेरेंट्स, जो मेल पेरेंट्स हैं वो क्या कर रहे हैं, अपने बच्चों को स्मॉल इंसेक्ट्स वगैरह ला के वो फीड कर रहे हैं, उनको खिला रहे हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स, आप जानते हो, आपने कोयल देखी है, कोयल बहुत अच्छा गाती है। तो जो कोयल है उसकी एक बात मैं आपको बताऊं, वो जो कोयल है वो अपने यानी अपना नेस्ट नहीं बनाती और ना ही वो वहाँ पे जो एग हैं वो ले करती है, ठीक है। It lay its eggs in a crow nest. तो अपना जो कोयल है वो अपने जो एग्स हैं वो क्राउ के नेस्ट में ले करती है, ठीक है। तो आज हम इस यहाँ इसे पढ़ेंगे। You know that the koel sing sweetly. आप जानते हैं जो कोयल है वो बहुत प्यारा गाती है। Do you know that the this bird does not make its own nest. तो ये जो परिंदा है ये अपना नेस्ट नहीं बनाता। It lays its egg in a crow's nest. ये अपने अंडे कहाँ पे देती है? क्राउज के नेस्ट में। The crow hatch them along with its own egg. तो ये यहाँ पे क्या है, हमने देखा कि जो क्राउ होते हैं वो इसके जो कोयल होती है उसके एग्स को अपने एग्स के साथ हैच करते हैं, ठीक है। There is a small tree nearby. It has a nest hanging from its branches. Birds wonderfully different. The the crow birds its nest uh, build its nest high up on the tree. तो जब हम एक दरख्त के पास गए तो वहाँ पे क्या देखा, एक जो नेस्ट है वो एक ब्रांचेस के साथ हैंग कर लटकता हमने देखा। तो वहाँ पे मुख्तलिफ बर्ड्स हमने देखे और जो क्राउ है वो क्या कर रहा था, अपना एक अपना नेस्ट बना रहा था एक किस पे, ट्री पे। The dove makes its nest among thorn of a cactus plants or a mehndi hedge. तो ये जो क्राउ है ये क्या, क्या करते, डो जो डो बर्ड है ये क्या कर रहा था अपना यानी कि थॉर्नी कैक्टस प्लांट्स जो होते होते हैं उनके बीच में ये अपना नेस्ट बनाता है, ठीक है। The sparrow can be found in in and around our own houses. जो स्पैरोज वगैरह हैं वो तो आपने खुद भी देखी हैं कि जो स्पैरोज हैं वो हमारे ही घरों में क्या करती हैं, कि किसी जगह पे छिप के यानी कि वो अपना नेस्ट बना लेती हैं, ठीक है? छतों यानी कि रूफ के नीचे वो किसी भी जगह पे अपना नेस्ट बना लेती हैं। It makes its nest anywhere on top of a cupboard, behind a mirror or a roof. Pigeon also make their nest like this. तो जो कबूतर होते हैं वो भी बिल्कुल स्पैरो की तरह यानी कि रूफ्स के नीचे जो हमारी मकानों के रूफ्स होते हैं उनके नीचे वो क्या करते हैं, अपने नेस्ट बना लेते हैं। Often they make nest in old or deserted building. ज़्यादातर हमने देखा है कि ये पुरानी और जो यानी कि बिल्डिंग ख़राब हुई हो टूटी फूटी उन बिल्डिंगों में ये क्या करते हैं, अपने नेस्ट बना लेते हैं स्पैरो और पिजन वगैरह, ठीक है। The barbet or coppersmith bird can be heard in the summer with its tuck tuck call. तो आ, हम देखते हैं कि जो बारबिट और कॉपरस्मिथ बर्ड हैं, हमें जब समर होता है तो टक टक आवाज़ आती है ना, तो ये जो बर्ड्स होते हैं ये क्या करते हैं, यानी कि ट्री ट्रंक के अंदर ये एक होल बनाते हैं, वहाँ पे वो जो होल बनाते हैं वही होल इनका क्या होता है, नेस्ट होता है, ठीक है। In summer with its tuck tuck call it makes its nest in a hole in a tree trunk and the uh, tailor bird uses its sharp beak to stitch together two leaves on a bush. तो जो टेलर बर्ड होती है वो क्या करती है, उसकी जो चूंच होती है वो बिल्कुल सुई की तरह होती है, तो वो दो लीव्स को आपस में स्टिच कर देती है, इकट्ठा जोड़ लेती है दो लीव्स को अपनी चूंच की वजह से, तो वो उनके बीच में अपना नेस्ट बना लेती है, ठीक है। It lays its egg in the fold of the leaf that it has made this this is its nest. तो जो टेलर बर्ड होती है वो क्या करती है, आ, दो ली, लीव्स लेती है तो उनको स्टिच कर देती है एक दूसरे के साथ, जोड़ देती है, सिलाई कर देती है, तो उनके बीचों बीच वो क्या करती है, अपना नेस्ट बना लेती है। वहीं पे वो क्या करती है, जो उसके एग्स हैं वो वहीं पे ले करती है और उसके बाद उनको उधर ही हैच करती है, ठीक है। तो आ, क्या होता है, ये अपने बिल्कुल अपना नेस्ट मुख्तलिफ़ बर्ड्स अपने मुख्तलिफ़ जो ये है नेस्ट का इस्तेमाल करते हैं, इसका सॉरी अपने यानी कि हर चीज़ का इस्तेमाल करते हैं अपना नेस्ट बनाने में, ठीक है। तो इसी तरह लेकिन एक परिंदा जो हमने अभी पढ़ा वो है कोयल, वो अपना नेस्ट नहीं बनाती, वो क्या करती है, क्राउज के साथ अपने जो एग्स हैं वहाँ ही पे ले करती है और और ख़ुद उनको हैच भी नहीं करती, ठीक है। वो जो क्राउ होता है वो खुद ही, ठीक है, जो फीमेल क्राउ वो वहाँ पे खुद ही हैच कर देते हैं अपने एग्स के साथ कोयल के एग को भी।
स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है यहाँ पे ख़त्म होता है, इससे आगे हम आ, कल पढ़ेंगे इंशाअल्लाह।